आज हम आप लोग के लिए लेकर आए हैं जुलाई के complete current affairs जितने भी important event हुए हैं जुलाई के वो सारे के सारे हमने इस वीडियो में cover किये हैं जैसे important awards, days, government scheme, appointment, international army navy exercise और international meeting और guys, वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती हैं तो वीडियो को पूरा end तक देखें और अच्छा लगें तो like, share और subscribe जरूर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो उसे subscribe जरूर करें और bell icon को प्रेस करना ना भूले ताकि next वीडियो आप तक पहले पहुँच सके तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला question है according to the report of CMFRI which state topped the sea fish production हाल ही में CMFRI दोरा जो report जारी की गई है उसमें भारत के किस राज्य ने मसली के उतपादन में प्रतमस्तान पाया है तो सही आंसर है तमिल नाडू CMFRI का full form आप लोग उसे पूछ सकते हैं तो CMFRI का full form क्या है Central Marine Fisheries Research Institute और पूरे विश्व के अगर हम बात करें तो पूरे विश्व में मसली के उतपादन में जो टॉप किया है वो किया है चाइना ने यह है Central Marine Fisheries Research Institute और यह जो CMFRI है यह हर साल मसली के उतपादन के ऊपर report बनाती है और यह है मैप में चाइना जिसने पूरे विश्व में मसली के उतपादन में टॉप किया है और इसकी जो capital है वो भी आप लोगों से पूछी जा सकती है तो capital क्या है BG हमारा next question है which state has launched बल्राम scheme हाल ही में किस राज्जे ने अपने राज्जे में बल्राम scheme को लागो किया है तो सही आंसर है उलिसा अब बात उलिसा की है तो उलिसा के चीफ मिनिस्टर के बारे में आपको पता होना चाहिए उलिसा के चीफ मिनिस्टर है नवीन पतनायक और वहा लेंडलेस फार्मर्स के ओपर वो होगा 1040 करोड रोपेका जो 7 लाग लेंडलेस जो फार्मर है उनकी मदद करेगा ये हैं उलिसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पतनायक और ये हैं वहां के गवर्नर गनेशी लाग हमारा next question है what is the name of the longest train run by Indian railway हाल ही में Indian railway दोरा चलाई गई भार तक की सबसे लंबी train है सीसनाग जिसकी जो कुल लंबाई है 2.8 km है ये train नाकपूर से कोर्बा तक चली और ये एक माल गाड़ी है माल गाड़ी आप समझते ही होंगे जिसमें हम लोग समान की आवाजाही करते हैं और समान को लेके जाते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान तक next question है who is the first Indian to get podium place in the first edition of virtual race across America हाल ही में virtual race across America 2020 में किस भारतिये ने podium place हासिल किया है पहली बार तो सही answer होगा लेटरेंड कर्नल भरत पन्नू ये हैं लेटरेंड कर्नल भरत पन्नू जिन होने virtual race across America 2020 में तीसरा स्थान पाया है अब ये virtual race होता क्या है इस virtual race में जो खिलाडी होता है उसको एक बंद कमरे में cycle चलानी होती है और जो cycle चलाता है वो एक video game की तरह होता है जिसमें वो जितनी बार पैडल मारेगा वो उतनी ही दूरी तैग करेगा और इसी के हिसाब से उन्हें race competition में judge किया जाता है next question है which state or UTs launch a portal name LED हाल ही में किस राज्ये ने अपने राज्ये में LED portal शुरू किया है तो सही answer होगा Delhi अब LED का जो full form है आप लोगों से पूछ सकते हैं तो LED का full form है learning through e-resources made accessible for Delhi तो इसके तहर दिली में जितने भी बच्चे हैं जो COVID-19 के वज़ा से school नहीं जा पा रहे हैं उनको घर पर ही जो learning resources है वो provide किये जाएंगे ताकि वो पढ़ सके वैसे ही school में पढ़ते थे यह आप देख सकते हैं learning through e-resources made accessible for Delhi और इसके chief guest कौन थे मनीश सिसोधिया जो की deputy chief minister है Delhi के next question है which country was the largest contributor of e-waste in the release global e-waste monitor 2020 report हाल ही में global e-waste monitor 2020 के report के अनुसार किस देश ने सबसे ज्यादा e-waste produce किया है तो सही answer होगा चाइना अब यह e-waste का मतलब है क्या e-waste का मतलब है जो भी आप phone इस्तेमाल करते हो या कोई भी ऐसी चीज जो electronic है और खराब हो जाती है तो वह e-waste कलाती है तो इसमें सबसे ज्यादा e-waste produce किया है वो किस ने किया है चाइना ने यह आप देख सकते है United Nations Global e-waste monitor report 2020 तो इसमें top किस ने किया है चाइना ने सबसे ज्यादा e-waste का production किया है next question है how long can Valdemir Putin remain president of Russia कितने समय के लिए Valdemir Putin Russia के राश्पती बने रह सकते हैं तो सही answer होगा 2036 तक Valdemir Putin जो है वो Russia के president बने रह सकते हैं अब बात Russia की है तो Russia की capital के बारे में आपको पता होना चाहिए तो Russia की capital क्या है Moscow और वहां की currency है वो है Russian rubel यह है map में Russia और Russia क जो capital है वो क्या है Moscow और यह है Valdemir Putin Russia के president और यह है वहां की currency Russian rubel next question है by what name NASA created 3D printed necklace to avoid infection आल ही में NASA ने एक 3D printed necklace बनाये है COVID-19 से बचने के लिए तो उसका नाम क्या है तो उसका नाम है Pulse यह आप देख सकते हैं यह है वो necklace और इस necklace की खास बात क्या है जब कभी भी आप अपने मूँ में या फिर चहरे पर कभी हाथ लगाने की कोशिश करोगे तो यह तुरंद vibrate करना शुरू कर देगा और यह आपको यह बताएगा कि आपने हैंड बिना wash किये ऐसे ही आप अपने चहरे पर हाथ लगा रहे हो जिससे infection कम से कम फैलेगा नेक्स question है who has been selected for the 2020 Dino Award 2020 का Dino Award किसे मिलने जा रहा है तो सही आंसर है प्रेया ठक्राल यह दिल्ली की 13 साल की युवा है और 2020 का Dino Award इनी को मिलने जा रहा है यह है प्रेया ठक्राल जिनको 2020 का Dino Award मिलेगा नेक्स question है which state government has postponed the world famous स्रावनी फेयर तो सही आंसर है जारकन जारकन की ही government ने world famous स्रावनी फेयर जो है उसको पुश्पॉन कर दिया है यह स्रावनी फेयर जारकन के देवगर में मनाया जाता है और यहाँ पर जो सिव मंदिर है वहाँ पर हर साल स्रमण के महिने में लगबग तीस लाग लोग सिव लिंग पर जल चड़ाने आते हैं और इस साल COVID-19 की वज़े से ही इसको पुश्पॉन किया गया है वहाँ की government दोरह जारकन के चीफ मिनिस्टर कौन है हेमत तोरेन और वहाँ की गवर्नर कौन है दरुपदी मुर्मू और यह आप देख सकते हैं यहाँ पर लगता है वर्ड फेमस तरावनी फेयर यहाँ के चीफ मिनिस्टर हेमत तोरेन और यहाँ की governor दरुपदी मुर्मू next question है who was appointed as the policy officer in the united nation हाल ही में united nation में किसको policy officer बनाया गया है तो सही answer है बैसाली महुंते यह है बैसाली महुंते जिनको policy officer के रूप में चुना गया है united nation next question है what is the name of France PM who recently resigned from the post of PM हाल ही में France के PM ने अपने पत से स्तीफा दिया है उनका नाम क्या है उनका नाम है Ediro Philippi यह है Ediro Philippi प्रांस के प्रधान मंत्री जिन्होंने हाल ही में अपने पत से स्तीफा दिया है who has written a new book called A Song of India हाल ही में A Song of India नाम की किताब किस ने लिखी है तो सही answer होगा Ruskin Bond इस book में Ruskin Bond ने अपनी खुद की कहानी लिखी है कि 16 साल में उन्होंने कैसे struggle किया और कैसे एक successful author बने यह है Ruskin Bond जिन्होंने किताब लिखी है A Song of India और यह है उनकी किताब जो उन्होंने हाल ही में लिखी है next question है who became the new president of Poland हाल ही में पॉलेंड का नय राश्पती किसे चुना गया है तो सही answer है address doda और वहां की capital क्या है को आट की capital है Warsaw और जो currency है वहां की करन्सी क्या है Polish Zloty तो चलिए map में देखते है Poland कहा है यह देखिए map में यह वालो पॉर्षन आपको दिख रहा है यह है पॉलेंड और इसको और जूम करके देखें तो यह देखें यह है पॉलेंड और पॉलेंड की जो कैपिटल है वो क्या है वार्षव यह है वहां के नए राश्पती एंड्रेज दूदा और यह है वहां की करेंसी पॉलिस जलोटे next question है which state government will started the roko toko campaign recently हाल ही में कि राज्य सरकार ने अपने राज्य में रोको टोको केंपेंड शुरू किया है तो सही आंसर है मद्य परदेश मद्य परदेश के चीफ मिनिस्टर सिवराश सिंग चोहान ने रोको टोको केंपेंड लागू की है अपने राज्य में बेसिकली ये स्कीम जो लाई गई है ये उन लोगों के लिए लाई गई है जो मास्क नहीं पैनते आप लोगों पताई है कि COVID-19 का प्रकोप पुरे भारत में चल रहा है तो जो लोग मास्क नहीं पैनते उनको रोको टोको के तहट मास्क दिये जाएंगे और ये मास्क नहीं फिरी में नहीं दिये जाएंगे इन मास्क के बदले उन से 20 रुपे लिये जाएंगे पाइन के तौर पर ये आप देख सकते हैं ये हैं मद्यपरदेश के चीफ मिनिस्टर सिवराज सिंग चोहान जिन्होंने ये रोको टोको केंपेन मद्यपरदेश में लागू की है किस दिन हम मलाला दिवस मनाते हैं तो सही आंसर होगा 12 जुलाई हर साल 12 जुलाई को हम मलाला दिवस मनाते हैं UN ने युवा समाजिक कारे करता को सम्मानित करने के लिए उनके नाम पर हर साल 12 जुलाई को World Malala Day मनाया जाता है। ये हैं Malala जिनके नाम पर हम Malala Day मनाते हैं हर साल 12 जुलाई को। इनके बारे में और एक बात बहुत important है जानने वाली वो क्या है। इनको 2014 में Nobel Peace Prize भी मिला है जब ये 17 साल की थी। और पूरे विश्वि में सबसे कम उम्र में Nobel Prize पाने वाली ये पहली युवा भी है। नेक्स वोशन है Who has won the Starian Grand Prix 2020 Race। तो ये किसने जीती है। ये जीती है Lewis Hamilton ने। ये एक Formula One Race है। और इस साल की Starian Grand Prix 2020 जो Race जीती है वो किसने जीती है। Lewis Hamilton ने और ये है Lewis Hamilton जिन्होंने ये Grand Prix जीता है। नेक्स वोशन है In which country India has became the second largest country to invest through FDI। भारत किस देश में FDI के जरिये निवेश करने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश बन गया है। तो सही answer क्या है Britain। भारत ब्रिटेन में FDI के जरिये निवेश करने वाला दूसरा सबसे बड़ा निवेशक बन गया है। चलिए देखते हैं मैप में Britain कहा है। आपको ये दिख रहा होगा Red portion ये है Britain और इसको और Enlarge करके देखें तो ये है Britain। और ब्रिटेन की जो Capital है वो क्या है London। Next question है Who won the Dada Sahib Falke Award for short documentary। हाल ही में short documentary के लिए Dada Sahib Falke Award 2020 किसको दिया गया है। और ये question बहुत ही important है SSC के purpose से और बाकि जितने भी one day exam है उनके लिए। क्योंकि ये Dada Sahib Falke Award बार-बार पूछे जाते हैं exam में। उसका सही answer क्या है के जोंग दे थौंग दोग ये अन्वाचल परदेश के फिल निर्माता है और इनकी short film ची लुपो के लिए इन्हें ये Dada Sahib Falke Award 2020 का दिया गया है। ये है के जोंग दे थौंदोग जिनको ये Dada Sahib Falke Award दिया गया है 2020 का short documentary के लिए। विश्व के दूसरे सबसे तेज आल राउंडर जिन्होंने 4000 रन और 150 विकेट लिए हैं वो कौन बने हैं तो बने हैं बैनिस्टोग ये England के खिलाडी हैं जिन्होंने 4000 रन और 150 विकेट लिए हैं और ये एक आल राउंडर है का मतला आप समस्ते होंगे जो बैटिंग भी करता है और जो बॉलिंग भी करता है ये हैं बैनिस्टोग जिन्होंने नया रिकॉर्ट बनाया है next question है who became the first black female pilot to join the US Navy हाल ही में अमेरिका की नेवी में पहली black महिला जो पाइलेट बनी है तो वो कौन है वो है हाल ही में इंडियन नेवी ने एक ऑपरेशन चलाया था जो फसेवे लोग है जो बाहर फसेवे लोग है उनको भारत मिलाने का तो वो कंप्लीट हो चुका है तो उस ऑपरेशन का नाम क्या है उस ऑपरेशन का नाम है समुद्र सेतु यह आप देख सकते हैं ऑपरेशन समुद्र सेतु बिगेश्ट एवेकवेशन जो चलाया गया था ऑपरेशन भारतिय नेवी के द्वारा नेक्ट वोशन है विच यूटी लॉंज दा मोधी स्कीम हाल ही में किस यूनेंट टैट्री ने मोधी स्कीम अपने यूनेंट टैट्री में लॉंज की है तो मोधी का फुल फॉर्म आप लोगों से पूछ सकते हैं तो मोधी का फुल फॉर्म क्या है Mission Organic Development Initiative जो की लदाक में लॉंज की गई है यह आप देख सकते हैं लदाक यूटी लॉंज दा मोधी स्कीम इन लदाक यूनेंट टैट्री नेक्स वोशन है हाओ लॉंग दे एशिया क क्रिकेट टूनामेंट वॉस पोस्पॉन तेल 2021 यह पोस्पॉन किया गया है COVID-19 को देखते हुए ताकि संक्रमन खिलाडियों में भी ना फेले और जो मैस देखने आएंगे लोग उनको भी ना फेले इसलिए यह जो कप है उसे पोस्पॉन कर दिया गया है हाल ही में किस देश ने भारतिये निउस चैनल को अपने देश में ब्रॉडकास करने से प्रतिबन लगा दिया है तो सही angår होगा NEPAL नेपाल ने हाल ही में अपने जितने भी cable operator हैं, उनको order दिया है के आप जितने भी Indian news channel है शिर्फ दूरदर्शन को छोड़कर बागी सारे channel को broadcast करने से रोकें ये आप देख सकते हैं, नेपाल banned all Indian news channel except दूरधर्शन, slam def evangelical coverage of PM KPO next question है, who was the CEO of BCCI who resigned has just been accepted हाल ही में BCCI के जो CEO हैं उन्होंने अपना resignation दिया है उनका नाम क्या है तो उनका नाम है राहुल पुरी और ये हैं BCCI के CEO जिन्होंने अपना हाल ही में resign दिया है राहुल जोहरी How many journalists have been selected for the International Press Freedom Award 2020 2020 का अंतराश्तिय प्रेस सोतंतरता पुरुषकार के लिए कितने पत्रकारों को चुना गया है तो सही answer है 4 हर साल Committee to Protect Journalist के दोरा ये award journalist को दिया जाता है जो अपनी जान जोकिंग में डाल कर हम तक खबरे पहुँचाते हैं और ये award चार देशों के चार जनरिस्ट को दिया जाएगा तो देखते हैं वो चार जनरिस्ट कौन से हैं पहले जनरिस्ट है साहिदुल आलम ये कहां के हैं बांगलादेश के दूसरे हैं मुहमेद मासीद ये कहां के हैं इरान के तीसरे हैं दोपो ओलोरन यामी ये कहां के हैं नाइजीरिया और चौती है सेवेटलाना ये कहां की हैं महुम्मद मासीद, दूसरे हैं दोपो, ओलोरन, यामी, ये हैं नाइजिरिया के, और तीसरे हैं साहिदूल, आलम, ये हैं बांगलदेश के, और चौती हैं सेवेटलाना, ये कहा की हैं रशिया की. नेक्स पोर्शन है, विच स्टेट, पोबा रिजर्ब फॉरेस्ट, विल बी अपग्रेड़ेट टू वाइड लाइफ सेंचुरी, हाल ही में किस राज्य के पोबा रिजर्ब फॉरेस्ट को वन्ने जीब अभिहारन में अपग्रेड किया गया है, तो सही आंसर है असाम, असाम की केपिटल क्या है, दीसपूर, असाम के चीफ मिश्र कौन है, सर्बनन्दा, सोनवाल और वहां के गवर्णर कौन है, जग्दीश मुखी, और इसमें एक और बात जानने वाली ये है, इसे रिजर्ब फॉरेस्ट 1924 में डेक्लेट किया गया था, वहां की गवर्मेंट दौ किया है, तो सही आंसर है आंदरपर्देश, आंदरपर्देश में ही ऑपरेशन मुखान चलाया जाएगा, और इसके तहट जो भी बच्चे मिसिंग है, उनको ढूना जाएगा, या फिर जो बच्चे दुखानों में जबरन काम कराया जा रहे हैं, या उनसे बंदवा मजद और वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, और अगर आपको वीडियो ज़रा भी अच्छे लगते हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और रेगुलर रहें, तब ही आपको ये सारे की सारे चीज़े याद रहे पाएंगे, नेक्स वोशन है What is the name of Tunisia PM, who resigned recently? हाल ही में Tunisia के जो परधान मंतरी है, उन्होंने अपने पत से स्टीफा दे दिया है, उनका लाम है Alice Fakfak, अब बात Tunisia की है, तो Tunisia के capital के बारे में आपको पता उना चाहिए, तो Tunisia के capital क्या है? Tunis, वहां की currency क्या है? Tunisian rock. ये है tunisia के PM जिनोंने अपने हाल ही जो portion आपको दिख रहा है ये क्या है Tunisia और Tunisia की जो capital है वो क्या है Tunis ये है वहाँ की currency Tunisian Dinar next question है who has made new brand ambassador of sports adda sports adda का नया brand ambassador किसे बनाए गया है तो सही answer है Bradley ये आप देख सकते हैं new brand ambassador of sports adda ये है Bradley और ये Australia team के तेजगी इंदवास थे जिनको sports adda का नया brand ambassador बनाए गया है next question है recently नीला सत्यनाराइन pass away she was the first woman election commissioner of which state हाल ही में नीला सत्यनाराइन का निदन हुआ है और उकी सराज्ये की पहली election commissioner थी तो सही answer है महराश्ट ये है नीला सत्यनाराइन महराश्ट की पहली महिला election commissioner जिनका हाल ही में निदन हुआ है अब बात महराश्ट की है तो ये रहा map में महराश्ट महराश्ट की जो capital है वो क्या है मुंबई वहाँ की जो cm है वो कौन है उदव ठाकरे और governor कौन है भगत सिंग खोशियारी next question है who is appointed as the new hockey president of India हाल ही में भारत के hockey संग का नया अध्यक्स कीशे चुना गया है तो वो चुना गया है ग्यानेंद्र निगोंबम को और ये हैं ग्यानेंद्र निगोंबम जिनको भारत के hockey संग का अध्यक्स चुना गया है next question है what is the position of India in the ongoing global manufacturing risk index 2020 global manufacturing risk index 2020 में भारत का कौन सा स्थान आया है तो भारत का कौन सा स्थान आया है तीसरा स्थान आया है कितने देशों में से 48 देशों में से भारत का तीसरा स्थान आया है अब इस index से हमें क्या पता लगता है इस index से हमें ये पता चलता है कि बाहर के जो देश हैं, उनके लिए most suitable देश कौन सा है, जहां पर वो manufacturing unit डाल सकें, तो इसमें top किस ने किया है, top किया है, चाइना ने, ये आप देख सकते है, global risk report 2020, और इसे जारी कौन करता है, world economic forum, इस पे top किस ने किया है, चाइना ने, second कौन है, USA, और third कौन है, हमारा भार अब बात चाइना की है, तो ये रहा map में चाइना, और चाइना की जो capital है, वो चाइना की capital क्या है, बीजिंग, ये भी आप लोगों से paper में पूछे जा सकती है, और चाइना के जो president है, वो कौन है, जिंग्पिंग, next question है, who released a book on Tangmaas tribe, हाल ही में किस ने Tangmaas जन्जाती पर लि ये आप दे सकते हैं, ये आप दे सकते हैं, और इसे रिलीज किस ने किया है, पेमा खांडू ने, जो कि वहां के chief minister है, अब बात अन्वाचल पर देश की है, तो ये रहा map में अन्वाचल पर देश, CM कौन है, पेमा खांडू, और गवर्णर कौन है, बीडी, मिश्रा, next question है which state police started a virtual awareness campaign called cyber, हाल ही में किस राज्य की police ने virtual awareness campaign cyber अपने राज्य में शुरू की है, तो सही आंसर है तलंग गाना, अब इस साइब हर virtual awareness campaign में क्या होगा, तो राज्य में बच्चों और महिलाओं पर online होने वाले अपराद को रोखने के लिए ये अभियान चलाया जाएगा, औ और इस एक महिने के दोरान बच्चों और महिलाओं पर online होने वाले जितने भी अपराद हैं, उनको रोखने की कोशिस की जाएगी और उसे कम से कम करने की कोशिस रहेगी तिलंगाना पुलिस की, next question है, when was international day of justice celebrated, हाल ही में अंतराष्टिय नियाए दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 17 जुलाई को और ये हर साल 17 जुलाई को मनाया जाता है, ये आप देख सकते हैं, world day for international justice celebrated on 17 जुलाई, ये दिन अंतराष्टिय नियाए विवस्ता को चिनहित करने और पीडितों के अधिकार को चिनहित करने और उनके अधिकारों को बचाने के लिए मन अब बात Gabon की है, तो Gabon की capital के बारे आपको पता होना चीए, तो Gabon की capital क्या है, लाइबरेली, और वहां की currency है, वो क्या है, CAF prank, ये है पहली महिला ब्रधान मंत्री, Gabon की, Ross, Christine, Osuka, Raponda, और ये रहा map में Gabon, और Gabon की capital है, वो क्या है, लाइबरेली, और ये है वहां की currency, CAF prank, Next question है, When did Nelson Mandela Day celebrated, हाल ही में Nelson Mandela Day कब मनाया गया, तो ये मनाया गया 18 जुलाई को, United Nation हर साल 18 जुलाई को Nelson Mandela Day के रूप में मनाता है, अंतराष्टे इस्तर पर लोकतंत्र के लिए संगर्स और दुनिया भर में सांती को बढ़ावा देने में Nelson Mandela का बहुत बढ़ा योगदान र Nobel Peace Prize भी मिल चुका है, Next question है, Who will be awarded the Tribute Actor Award at TIFF 2020, हाल ही में Toronto International Film Festival 2020, जो की इस September में होगा और उस समारों में Tribute Actor Award किसे दिया जा रहा है, तो ये दिया जा रहा है Kate Winslet को, अब Kate Winslet के बारे में आप जानते ही होंगे, आपने टाइटनिक मुवी देखी होगी, टाइटनिक मुवी म वो ही है Kate Winslet, ये है Kate Winslet जिनको 2020 का Tribute Actor Award मिलने जा रहा है, Next question है, Who has developed P7 Heavy Drop System for IL-76 aircraft, हाल ही में किसने IL-76 विमान के लिए P7 Heavy Drop System विक्सित किया है, तो किसने किया है, DRDO ने किया है, DRDO की full form आप लोग उसे paper हैं पूछी जा सकती है, तो DRDO की full form है Defense Research and Development Organization, इसका headquarter कहां पे है, तो इसका headquarter है New Delhi में, DRDO ने मेकिन इंडिया के तहत P7 Heavy Drop System को बनाया है, जो IL-76 या गजरात के नाम से भी इसे हम जानते हैं, उससे 7 तन तक का कोई भी समान बड़े अराम से नीचे गिरा सकता है, और वो तूटेगा भी नहीं, Next question है, Which state will create electricity from waste under the initiative called waste to energy, हाल ही में कौन सा राजिय waste to energy पहल के तहर कचरे से बिजली बनायेगा, तो सही answer है उत्राखन, ये आप देख सकते हैं, उत्राखन government to generate up to 5 MW electricity from waste material, अब इससे दो फाइदे होंगी, एक तो electricity की जो कमी है, वो पूरी हो जाएगी, और जो waste material है, वो अच्छे से dispose भी हो पाएगा, अब बात उत्राखन की है, तो ये रहा मैप में उत्राखन, उत्राखन की capital क्या है, देहरादून, वहां के CM कौन है, ट्रिवेन सिंग रावत, और गवर्नर कौन है, बीबी रानी मौर है, और गाईज, अगर आप मेरा वीडियो पूरा देखते हैं, और आपको मेरी वीडियो अच्छे लगती है, चैनल को सस्क्राइब कीजिए, और बगल में लगे बेल आइकन को जरूर दवाए, ताकि नेक्स वीडियो आप तक पहले पहुंच सके, और इसे ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शियर करें, ताकि उनका भी फाइदा हो सके, नेक्स पोर्शन है, विच स्टेट है अपने राज्ये में शुरू किया है, तो वो शुरू किया है, उरिसा ने, इस योजना में ट्रांसजेंडर को भी सामिल किया है, और इस योजना के तहट हर महने साथ साल से उपर के बज़ुर्गों, विदवाओं और दिव्यांग लोगों को 500 रुपे दिये जाएंगे भत और उसा की जो कैपिटल है वो क्या है बोवनेश्वन नेक्स वोशन है अर्जुन एवाडी रमेश टीका राम है पास अवे रिसेंटली विच स्पोर्ट डिट ही बिलॉंग टू हाल ही में रमेश टीका राम का निदन हुआ है और वो कौन से खेल से संबंदित है तो सही आंसर है बेडमिंटन ये रमेश टीका राम बेडमिंटन से संबन्दित थे और ये अपने समय के बहुत ही जाने माने बेडमिंटन प्लीयर थे रमेश टीका राम ये है रमेश टीका राम ऑर्जुन एवाडी जिनका हाल ही में नीदन हुआ है Standard नैंटीन की वह है, next question है which Indian origin girl has registered his name in the golden book of world record. आल ही में भारतीय मूल की किस लड़की ने golden book of world record में अपना नाम दर्ज कराया है? तो जही आंसर है समृद्धी कालिया, समृद्धी कालिया दुबाई में दर्ज कराया है और यह मात्र 7 साल की है नेक्स वोशन है विच कंट्री है चाइना साइन फॉर आजाद पतन हाइड्रो एलेक्रिक पावर हाल ही में चीन ने आजाद पतन जल विदूत परियोजना के लिए किस देश से समझाता किया है तो सही आंसर है पाकिस्तान और पाकिस्तान के जो कैपिटल है वो क्या है इस्तामाबाद पाकिस्तान logging ँव कौन है इमरान खान ही में कि सीराजय में पहली बार ऊंडीन निस्ता प्रोंग्राम शुरू होने जा रहा है तो सही आंसर है आंदुर पर्देश अब निश्था का full form आप लोगों से पूछ सकते हैं तो निश्था का full form है National Initiative for School Heads and Teachers Holistic Advancement निश्था प्रोग्राम MHRD के दौरा चलाय जा रहा है लेकिन पहली बार इसे आंदर प्रदेश ने सुरू किया है अब इसमें होगा क्या इसमें टीचर को ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि वो बच्चों को बहुत ही effective way में समझा पाएं और पढ़ा पाएं और जो भी वो पढ़ा रहे हैं वो बच्चों को ठीक से समझा पाएं अब बात आंदर प्रदेश की है तो ये रहा मैप में आंदर प्रदेश आंदर प्रदेश की केपिटल क्या है? हैधराबाद वहां के CM कौन है? Y.S. जगमोहन रेड़ी और गवर्णर कौन है? विश्व भूशन हरीचंदन नेक्स वोशन है इंडिया डिसाइडेड टू इंक्लूड विश्ष कंट्री इन्टान colour बाड नेक्स का on लोगा इलो पॉशिट एंडिया डिसाइड बिडियो बनाने में बहुत जएदा महनत लगती है और आप लोगे को बिल्कुल एक्उसिड नलिज देने की मैं कोशिश करता हूँ ताकि आप पेपर में अच्छा कर पाएं तो इन वीडियो को ज्यादा से अपने दोस्तों में शेयर करें कोई भी study group होता है आपका group होता है उसमें शेयर करें और अगर आप चैनल में नए हैं तो उसे subscribe जरूर कीजिए इससे आपका ही फाइदा होगा अब बात Australia की है तो यह रहा मैप में Australia आप यह जो red portion है यह आप देख सकते हैं यह क्या है Australia और Australia की capital क्या है Canberra और वहां के जो Prime Minister है वो कौन है Scott Morrison Next question है which country became the first country in the world to complete human trial of corona vaccine हाल ही में corona vaccine क्या जो human trial हो वो किस देश ने पूरी तरीके से complete कर लिया है तो सही answer है Russia तो Russia ने ही claim किया है कि उन्होंने corona vaccine की human trial की जो process होता है वो पूरी तरीके से अपने देश में complete कर लिया है यह आप देख सकते है Russian country became the first country in the world to complete human trial of the coronavirus जहां बाकी देश अब इसी का trial कर ही रहे है Russia में इसका trial पूरी तरीके से समापत हो चुका है बात रशिया की है तो यह रहा map में रशिया यह आपको जो red dot डिख रहा है यह है रशिया रशिया की जो capital है वो क्या है Moscow वहां के president कौन है वेल्दमेर पूतीन next question है which state government has inaugurated समर्थी वन on the occasion of Harila उत्सव तो सही answer है उत्राखन यह आप देख सकते हैं उत्राखन के जो chief minister है त्रिवे निसिंग रावत उन्होंने इस समर्थी वन का inauguration किया है अब बात उत्राखन की है तो यह रहा map में उत्राखन उत्राखन के capital क्या है देहरा दून सीम कौन है त्रिवे निसिंग रावत और गवर्नर कौन है बीविरानी मौरव next question है who wrote the novel called the end game हाल ही में the end game नाम की novel किस ने रिखिये तो वो लिखिये एस हुसेन जैदी ने यह है उनकी novel the end game और इस बुक में एस हुसेन जैदी ने गुंडगर्दी भष्टाचार और राजनेतिक चालो के बारे में बताया है और यह भारत के number one crime writer है जो crime के उपर लिखते हैं next question है who has won the Hungarian Grand Prix 2020 हाल ही में Hungarian Grand Prix 2020 का किस से जीता है तो वो जीता है लुइस हेलमिंटन ने यह हैं लुइस हेलमिंटन जिन्होंने 2020 का Hungarian Grand Prix जीता है next question है with which country did India organize passage exercise हाल ही में भारत ने passage नाम की exercise किस देश के साथ की है तो सही answer है USA यह एक naval exercise थी जो की भारत ने USA के साथ की है आया आप देख सकते हैं यहां पे दोनों ship होंगी एक भारत की और अमेरिका दोनों के ship हैं और वहां पे वो सैन्ने अभ्यास करेंगे next question है which Arab country launch is first Mars mission hope हाल ही में किस अरब देश ने अपना पहला Mars mission hope launch किया है तो सही answer है UAE यह आप दे सकते हैं UAE का पहला Mars mission जिसको hope नाम दिया गया है या अमल भी बोल सकते हैं और यह कब किया गया 20 जुलाई 2020 को और यह कहां से किया गया जापान ताने के सिमा से अब बात UAE की है तो यह रहा मैप में UAE UAE का full form क्या है United Arab Emirates और इसकी capital क्या है अबु धब अब बात करते हैं last video के question के answer की मैंने आप लोगों से question पुछा था जिसका बहुत साय लोगों ने सही answer दिया था तो वो question क्या था who won the La Liga Football Cup 2020 तो La Liga Football Cup 2020 का किताब किसने जीता है तो वो जीता है Real Madrid ने यह question आप लोगों के लिए है और इसका सही answer आप मेरे comment box में दे सकते हैं और जितने भी मैं question देता हूँ जो भी मेरे video enter देखता है वो जरूर question को item किया कीजिए और इसका answer comment box में लिखके दिया कीजिए इससे क्या होगा इससे आपको confidence आए और आप paper में और ज्यादा यह answer आप मेरे comment box में मुझे दे सकते हैं I hope guys आप लोगो मेरे video अच्छा लगा होगा तो इसे like, share और subscribe जरूर करें और हो सके तो इस video को ज्यादा ज्यादा अपने दोस्तों में share के रहे, thank you